नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel और आज हम देखेंगे 17 दिसंबर थर्सडे के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे काम की चीज़ें क्या लगी। पेज वन, स्पेक्ट्रम सेल के बारे में। नवंबर महीने में मैंने द हिंदू में एक आर्टिकल लिखा था कि भारत के कैपिटलिज्म के लिए कोरोना वायरस एक अवसर, अपॉर्चुनिटी कैसे है, जहाँ पर मैंने एक अंदेशा लगाया था कि क्योंकि भारत सरकार अब ज़्यादा डेस्परेट हो जाएगी, हमको टैक्स में अच्छी इनकम नहीं मिल रही है, बहुत सारी योजना चलानी है, तो डिसइन्वेस्टमेंट दे धनाधन करते हैं, माइनिंग और स्पेक्ट्रम के सेल दे धनाधन करते हैं, और उस वक्त उद्योगपति कहेंगे हमें बहुत नुकसान हो रहा है करके सस्ते में सारा माल खरीद लेंगे। इस तरह से कोरोना भारत के पूंजीपतियों के लिए एक अपॉर्चुनिटी है और असल में वही चीज़ आज हमें डेवलप होती देखने को मिल रही है। Telecom regulatory authority of India यानी ट्राई, जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, उन्होंने सजेशन दिया था कि इस बार जब हम फोर जी स्पेक्ट्रम सेल करें तो करीब 5.60 लाख करोड़ रुपीज़ रिजर्व प्राइस रखना चाहिए। रिजर्व प्राइस मतलब आरक्षित रकम, नीलामी होगी तो इससे सस्ते में तो नहीं ही बेचेंगे फोर जी स्पेक्ट्रम, ऐसा उन्होंने सिफारिश किया था। और सरकार ने शुरू शुरू में वो मान भी ली थी, लेकिन फिर ये एयरटेल, जियो, वोडाफोन ये सब बोल रहे हैं नहीं हमको बहुत नुकसान है वगैरह। तो अल्टीमेटली नाउ गवर्नमेंट ने वो रिजर्व प्राइस को कम करके 3.92 लाख करोड़ रुपीज़ कर दिया। हमने एग्जैक्ट आंकड़े याद नहीं रखने, लेकिन ये दिखाता है कि कैसे कोरोना के अंदर सरकार क्योंकि अब डेस्परेट है, हमें टैक्स में रकम नहीं मिल रही और बहुत सारी योजनाएं चलानी है, तो सस्ते में भी स्पेक्ट्रम के राइट्स, माइनिंग यानी खनन के राइट्स, या कोयले की खदान या एल्यूमिनियम की खदान, so these are the new challenges in the public finance management. Corona और उसकी कैपिटलिज्म पर क्या असर हुई, इस बारे में मैंने Unacademy में एक फ्री स्पेशल क्लास भी अनाउंस किया था, आप उसको पढ़ सकते हैं, उसका लिंक नीचे दिया है और Unlock Code आप यूज़ करें Mrunal.org। तो ये पहले समाचार। पेज वन पर दूसरे समाचार Polity, वहाँ पर mains paper two, separation of powers, judiciary, legislature, executive के बीच उनकी अलग-अलग सत्ताएं हैं और वो भेद रेखा होनी चाहिए। अभी आज हमें देखने को मिलता है सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि किसानों का ये जो अभी आंदोलन दिल्ली में चल रहा है, भारत सरकार ने कोशिश की उनके साथ नेगोशिएशन करने की, लेकिन अभी तक वो आंदोलन को ख़त्म नहीं कर पाए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो खुद अपनी एक कमेटी बनाएगी जहां पर केंद्र सरकार के और ये किसानों के प्रतिनिधि होंगे। तो ये क्या दिखाता है, Separation of power धीरे-धीरे और ब्लर हो गया। जब भी ये एग्जीक्यूटिव, judiciary, लेजिस्लेचर में से कोई एक ब्रांच कमज़ोर होने लगे तो दूसरी ब्रांच और ज़्यादा स्ट्रांग होने शुरू हो जाती। तो जब भी बहुत ज़्यादा करप्शन के मामले आ जाए या ब्लैक मनी के मामले आ जाए या अब ये किसानों का आंदोलन सरकार उसको नहीं निपटा पाए तो सुप्रीम कोर्ट अपनी एसआईटी या कोई समिति बना देती है। तीसरे समाचार भी Polity और एथिक्स के रिलेटेड। आप जानते हैं पार्लियामेंट में अलग-अलग डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमेटी, विभागीय स्थायी समितियां होती हैं। ऐसी डिफेंस रक्षा के मामले में भी एक समिति थी। वहाँ पर कोई राज्यसभा के एमपी ने सजेस्ट किया कि सभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को पहले तो ये समझाना चाहिए कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में रैंक क्या होते हैं, यूनिफॉर्म क्या होते हैं, मतलब नीचे लेफ्टिनेंट, ऊपर कैप्टन वगैरह, और कितने सितारे होते हैं वगैरह।
ऐसा एक प्रेजेंटेशन पार्लियामेंट की ये कमेटी में हो रहा था। राहुल गांधी ने कहा कि ये सब जनरल नॉलेज पढ़ाने की अभी क्या ज़रूरत है, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी का काम है कि हम ये डिफेंस के मुद्दे, टेररिज्म, बॉर्डर सिक्योरिटी इशू, इस पर चर्चा होनी चाहिए, ना कि, कि रैंक क्या होते हैं और वगैरह वगैरह। तो फिर उनका कुछ झगड़ा हो गया, तू तू मैं मैं हो गई और वो मीटिंग छोड़ के चले गए। यहाँ पर असल में सोचने का केस स्टडी का विषय ये कि आप किसी मीटिंग में बैठे हैं और आपको लगता है कि जो मुद्दा चल रहा है वो बिल्कुल ही काम का नहीं है और कुछ और मुद्दे और ज़रूरी हैं, तो ऐसी परिस्थिति में आप क्या करेंगे। पेज वन पर तीसरे समाचार, इंटरनेशनल रिलेशन। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना यानी सीपीसी, कुछ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट ने ये पाया है कि इसके जो अलग-अलग सदस्य होते हैं वो भी हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स, उन लोगों ने बहुत बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों के बैंकिंग सेक्टर, टेक्नोलॉजी, ऑटोमोबाइल, वहाँ पर वो मैनेजर और एग्जीक्यूटिव और बड़ी-बड़ी पोजीशन पर जाकर बैठ गए हैं ताकि चीन सरकार की जो नीतियाँ हैं उनका धीरे-धीरे वहाँ पर प्रसार कर सके या फिर कि वहाँ पर से सारी कॉरपोरेट एस्पियोनाज, जासूसी करके उनकी सारी टेक्नोलॉजी और गुप्त चीज़ें उसको चाइना में भेज सके, ऐसी एक कंट्रोवर्सी चल रही है। पेज टू अनुसंधान वो हमने देख लिया। पेज थ्री, पेज थ्री में होता है स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़। मैंने आपको कल भी बताया था, आपने देखना चाहिए अपने स्टेट के हिसाब से कुछ जाने लायक चीज़ें मिले नोट डाउन करते रहना चाहिए। जैसे कि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट यानी कि कलेक्टर जो कि आईएएस ऑफिसर होता है उसके क्या पावर होता है। गुजरात में एक नया कानून बना है, पाया गया कि पिछले चार वर्षों में सात सौ से ज़्यादा लोगों को लैंड ग्रैबिंग, ज़मीन हड़पना, वो खोसला का घोंसला मूवी में जो बोमन ईरानी कर रहा था उस टाइप के केस में पकड़े गए हैं। तो अब गुजरात सरकार ने एक नया कानून बनाया, Gujarat land grabbing prohibition act, जहां पर एक समिति बनाई जाएगी और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर उसका बॉस होगा और उसने ये सारे केस का निपटान करना होगा जो भी ज़मीन हड़पने के मामले हैं। तो कलेक्टर की क्या जिम्मेदारियाँ होती है, धीरे धीरे करके आप पढ़ते जाएँ, आपके पास बहुत लंबा लिस्ट होगा। और एडिशनली आप नेट पे भी सर्च करें या लक्ष्मीकांत की वो गवर्नेंस की किताब या ऐसी बहुत सारी किताबें, उसमें से भी आपको माल मिल जाएगा। कलेक्टर के पावर्स क्या हैं आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जब इंटरव्यू में आपको पूछा जाए why do you want to become IAS, बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन क्या है। आप मॉक इंटरव्यू मैंने जो अपलोड किए हैं अपनी चैनल पे देखिए, कुछ ऐसे केस आपको मिलेंगे। So you need to be aware, और फिर उसमें से आप जोड़ के बोल सकते हैं कि ये ये प्रॉब्लम्स हैं और इसको ऐसे ऐसे मैं सॉल्व करने की सब विजन रखता हूँ। फिर हम चले पेज फोर, ये भी स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़, लेकिन उसमें से जानने लायक कोई चीज़ हो हम लोग इधर उधर कोट कर सके। फॉर एग्जाम्पल mains पेपर टू में एक मुद्दा है ई गवर्नेंस एप्लीकेशंस। ई गवर्नेंस में एक चीज़ आती है एम आई एस यानी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, एक ऐसा ऑनलाइन डेटाबेस जहाँ पर आपकी मेरे डिपार्टमेंट में इतने एम्प्लॉयज़ हैं, इतना पैसा है, इतने कंप्यूटर्स हैं, सब मशीन और रिसोर्सेज उन सब का डेटा बनाया जा सके, इस चीज़ को इधर भेजना है नहीं भेजना, सब चीज़ें। तो गुजरात के लेबर डिपार्टमेंट में ऐसा एक पोर्टल बन रहा है जिसकी मदद से वो ट्रैक करेंगे अलग अलग फैक्ट्री में कितनी दुर्घटनाएं हुई, इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स, उसमें कितने लोग जख्मी हुए, कितनों को मुआवजा मिला है, नहीं मिला है, उसका रियल टाइम ट्रैकिंग होता कि गरीब को जल्दी से न्याय मिल सके। अगेन ऐसा स्पेसिफिक याद रखने की ज़रूरत नहीं कि गुजरात में ऐसा हो रहा है, लेकिन ये ई गवर्नेंस की एप्लीकेशन है, ऐसा आप सब जगह पर बोल बच्चन करके जवाब बना सकते। पेज फोर पे ऐसे एक और स्टेट स्पेसिफिक समाचार, ये अहमदाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, मतलब एक प्रकार की सरकारी संस्थान और उसके नीचे सब सरकारी स्कूल होते हैं और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के, वहाँ पर उर्दू मीडियम के भी स्कूल होते हैं। अब क्योंकि सरकारी चीज़ है तो वहाँ पर Reservation के नॉर्म्स भी होंगे कि उर्दू मीडियम के टीचर की भर्ती होगी, उसमें ये ये परसेंटेज Reservation होगा। तो पता चला कुछ रिजर्व कम्युनिटी के जो कोटा होते हैं वहाँ पर कोई उर्दू वाले टीचर्स मिलते ही नहीं और वैकेंसी ज़्यादा है। अल्टीमेटली ऐसे मुस्लिम टीचर जो कि असल में मैथ्स और साइंस पढ़ाना चाहिए पहले से नौकरी में, उनको बोला तुम उर्दू ग्रामर जाके पढ़ाओ, जबकि ये ज़रूरत बनती है कि उन पोस्ट्स को कन्वर्ट किया जाए जनरल कैटेगरी कोटा में। ऐसे ही एक और Reservation के समाचार हमें मिलते हैं नेशनल लेवल पे ऑन पेज नंबर टेन। मुद्दा ये था आईआईटी और ऐसे बड़े उच्च शिक्षा संस्थानों में Reservation नियमों का सही से पालन नहीं हो रहा था, ऐसी कंट्रोवर्सी चल रही थी। तो भारत सरकार ने एक वी रामगोपाल राव समिति बनाई थी, उसने कुछ सजेशन दिए थे लेकिन सरकार ने पब्लिक डोमेन में शायद नहीं रखे थे। फिर किसी ने आरटीआई करी तो अब पता चला रामगोपाल समिति ने यह पाया है, एक कानून है Central Education Institutions Reservation in Teachers Cadre Act 2019, केंद्रीय शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण शिक्षकों के उसके नियम, उसमें ऐसा लिखा है कि institutions of excellence, research institutes, national और strategic importance के इंस्टीट्यूट्स और माइनॉरिटी द्वारा चलाए जाने वाले इंस्टीट्यूट्स, इन सब में टीचर Reservation के नियम नहीं लागू होने चाहिए। और उसी प्रकार उनका कुछ सजेशन है कि ये सभी आईआईटी, करीब 20 से ज़्यादा आईआईटी है भारत में, उसके अंदर भी शिक्षकों की भर्ती में Reservation के नियम न लागू होने चाहिए ताकि मेरिटोरियस पर्सन्स को लिया जा सके। उसके सामने कंट्रोवर्सी और काउंटर आर्ग्यूमेंट ये है कि Reservation कम्युनिटी के स्टूडेंट्स, उनको अगर ये सब आगे बढ़ने का मौका नहीं मिलेगा तो कैसे सामाजिक उत्थान होगा। और दूसरा, आईआईटी में हाल के वर्षों में पाया जाता है कि बहुत सारे बच्चों को जो एडमिशन मिला है उसके बाद सुसाइड भी हो रहे हैं, बीच में से पढ़ाई छोड़ के चले भी जाते हैं, डिप्रेशन का भी शिकार है, क्योंकि उनको इंग्लिश अच्छे से नहीं आता और जितने सेमेस्टर एग्जाम का प्रेशर होता है वो सबको वो कोप अप नहीं कर पाते, particularly those coming from certain reserve communities. और सामने शिक्षक वो बिल्कुल ही बेरुखी से बर्ताव करते हैं, लैक ऑफ एम्पैथी, तो मतलब रिजर्व कम्युनिटी के भी टीचर्स ऊपर हो तो थोड़ा कुछ सौहार्द का माहौल बन सके वगैरह वगैरह। तो ये सब सोचने के विषय, अगेन बैलेंसिंग दी रिक्वायरमेंट्स और मेरिट और इसके सामने। वापस हम चले page four state specific news में तीसरे समाचार, ये भी एथिक्स के लिए। गुजरात का अहमदाबाद शहर तो वो तो पढ़े लिखे लोग हैं, वहाँ पर बहुत सारी बैंक ब्रांच भी है, लेकिन फिर भी पाया गया कि एक पॉन्जी स्कीम चल रही थी। पॉन्जी स्कीम मतलब 25 दिन में पैसा डबल टाइप की जो स्कीम चलती है, और कई सारे लोगों ने उसमें निवेश भी किया था। तो यहाँ पर एथिक्स का प्रश्न ये है कि अगर अहमदाबाद जैसे बड़े शहर जहाँ पर education, awareness, bank branch, financial inclusion सब कुछ बेहतर है, तो फिर क्यों लोग ऐसे फर्जी चीज़ों में फंसते हैं? तो जवाब क्या होगा? ग्रीड, लालच, डेस्परेशन है, कंज्यूमरिज्म, मैं अचानक से ब-, बहुत पैसा आ जाए और मैं फ़ोटो डाल के इंस्टाग्राम पर कि मेरे पास महिंद्रा एसयूवी है वगैरह, मूवी, टीवी शो, इन सब के चलते ये जो माहौल बन रहा है, पढ़े लिखे लोग भी ऐसी फालतू चीज़ों में, आ, आ, फ्रॉड हो रहे हैं। तो मेंस पेपर 4 के लिए सोचने का विषय। पेज 5 सरकारी स-, विज्ञापन काम के नहीं, पेज 6 राशि भविष्य काम का नहीं, पेज सेवन, पेज सेवन भी स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़। ये असल में मैं आजकल देखता हूँ कि अलग-अलग कॉलेज में कुछ प्रोग्राम होते हैं, सेमिनार होते हैं, उसकी भी रिपोर्ट इंडियन एक्सप्रेस वाला डालता है। तो जैसे national forensic science university Gandhinagar Gujarat, वहाँ पर प्रोग्राम हुआ। अब वहाँ प्रोग्राम हुआ वो काम का नहीं, लेकिन उसमें जो ज्ञान बांटा गया वो काम का है। डीएनए प्रोफाइलिंग के बारे में सेमिनार था, वहाँ पर स्पीकर ने ये कहा कि साउथ अफ्रीका में सब लोगों का डीएनए प्रोफाइल हो ऐसा हमने कार्यक्रम किया था, तो पता चला कि एक व्यक्ति अलग-अलग 30 रेप केस में वो फरार था और फिर पकड़ा गया और हर जगह पाया गया कि इसी आदमी ने सब किया था। तो भारत में भी ऐसा कुछ डीएनए के कानून बनने की ज़रूरत है। हालांकि ऐसा डीएनए टेक्नोलॉजी रेगुलेशन भी लोकसभा में पेंडिंग है, जहाँ पर बात यह है कि सब कोई क्राइम सीन है, कोई मर गया आदमी लेकिन उसके कोई परिजन आए नहीं, या फिर कोई सस्पेक्टेड पर्सन है, इन सब के डीएनए प्रोफाइल स्टोर किए जाएं और फिर नेक्स्ट टाइम जब कोई भी क्राइम हो उसके साथ उसका क्रॉस सैम्पलिंग हो, मैचिंग हो, तो हम जल्दी से केस सॉल्व कर सकते हैं। हालांकि इसके सामने कुछ चैलेंजेस भी हैं। पहला है कि प्राइवेसी यानी निजता, सेकंड इज़ मैनिपुलेशन। वो जॉली एलएलबी 2 मूवी में आपने देखा हो कैसे वो नार्को एनालिसिस करते वक्त उसको थप्पड़ मार मार के कुछ और ही बुलवा देते हैं और वीडियो टेप को एडिट करके फंसा देते हैं। उसी प्रकार mishandling of the samples, DNA आप जानते हैं बहुत ही बारीक चीज़ होती है, तो सही से ग्लव्स पहन के उसने जो टेस्टिंग करना चाहिए उसमें कुछ एक आध ड्रॉप इधर उधर का डाल दे और फिर कहे कि सैंपल मैच ही नहीं हो रहा और ये आदमी क्रिमिनल है ही नहीं करके बड़े बड़े लोगों को छोड़ दिया जाए। All these problems are there, so what is the way forward, क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए सोचिए। फिर हम चले पेज 8। पेज 8 है कॉलम। कॉलम में पहली कॉलम है भारत और ब्रिटेन के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशन, क्योंकि हमने कल भी देखा था कैसे ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर अपनी 26 जनवरी की परेड में चीफ गेस्ट हैं। लेकिन ये कॉलम में कोई जोरदार मुद्दे हैं नहीं तो छोड़ो इसे। लेफ्ट साइड पर दूसरी स्मॉल कॉलम है तबलीगी जमात के बारे में। आप याद करिए वो अप्रैल महीने के आसपास एक बहुत माहौल चल रहा था कि ये मलेशिया और इंडोनेशिया से जो तबलीगी लोग आए थे वो सुपर स्प्रेडर हैं और भारत में कोरोना बॉम्ब फैलाएंगे, ऐसी सब नेगेटिव कैंपेनिंग चल रहा था। बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया गया। Ultimately it was found, Delhi की कोर्ट में पाया गया, मुंबई की कोर्ट में पाया गया कि उसमें पकड़े गए में से बहुत सारे लोग तो जब ये घटना हुई उस वक्त उस इलाके में थे भी नहीं, और दूसरा कई सारे लोगों ने, क्योंकि लंबा केस किसी को पसंद नहीं होता, तो उन्होंने अपनी गलती मान के कि हमें वतन वापस जाना है, प्ली बार्गेन में उन्होंने हम गलती मानते हैं वगैरह करके चले गए। तो कुछ कोर्ट्स ने ये पाया है कि तबलीगी को एक प्रकार से स्केपगोट बनाया गया पेंडेमिक में, और ये जो पूरा डैमेज हुआ है उसको रिपेयर करने की ज़रूरत है। वहाँ पर role of media, role of politicians communalise किया गया पूरे मुद्दे को और असल मुद्दों से ध्यान भटक गया। और साथ ही साथ मीडिया मतलब दो ही समाचार चला रहा था, तबलीगी समाचार और ये सुशांत सिंह राजपूत, तो मेन मुद्दे उस वक्त भी चले गए थे। So role of media, what should be the role of media, paper four के लिए और सोचिए। फिर एक बड़ा कॉलम है जीन ड्रेजी, जो कि एक इकोनॉमिस्ट है और ये नरेगा और गरीब कल्याण के बारे में लिखते रहते हैं। ज़्यादातर उनका टोन सरकार के विरोध में ही होता है, लेकिन उसमें से कुछ जानने के मुद्दे मिलते हैं। आपको पता है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-20 की रिपोर्ट आए, जहां पर बच्चों में कुपोषण, चाइल्ड Malnutrition बढ़ा है, समस्या बढ़ी है, ऐसे कुछ रिपोर्ट्स हैं। इस पर जीन रेजी ने लिखा है कि इसके प्रमुख कारण क्या हैं। पहला कारण कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, उसमें तो ऐसा लिखा है कि प्रेग्नेंट लैक्टेटिंग मदर्स को कुछ छः हज़ार रुपये मिलने चाहिए। उसको लागू करने के लिए सरकार योजना लेकर आई प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना, लेकिन उसमें सिर्फ पाँच हज़ार रुपये दिए जाते हैं और वो भी पहले बच्चे के जन्म पे दिए जाते हैं। तो दूसरा तीसरा वगैरह बच्चा होगा वहाँ पर शायद उसका उच्च उतनी अच्छी तरह से ख्याल नहीं रख पाता है। फिर एक हमारी योजना चलती है बहुत वर्षों से, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस यानी आई CDS, जहाँ पर आंगनबाड़ी केंद्र बनाकर वहाँ पर ये गर्भवती माताएं, प्रेग्नेंट लैक्टेटिंग वीमेन और दूसरे सब का न्यूट्रिशन, हेल्थ केयर, जो छोटे बच्चे हैं उनको वो जूनियर केजी टाइप का, प्री स्कूल नर्सरी टाइप का एजुकेशन, थोड़ा कुछ खाना दिया जाए वगैरह चलता है। प्रॉब्लम ये पाया गया कि बहुत सारे ऐसी आंगनबाड़ी केंद्र में बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, लाइट नहीं है, पानी की सुविधा नहीं, टॉयलेट नहीं, कुछ, और वहाँ पर खाना भी टाइम पे नहीं दिया जाता, अच्छा नहीं दिया जाता। कुछ जगह पर क्योंकि रिलीजियस कारणों से अंडे भी नहीं दिए जाते, जिसमें अंडों में प्रोटीन होता है लेकिन बच्चों को देना चाहिए वगैरह, लेकिन नहीं दे पाते क्योंकि बीजेपी स्टेट गवर्नमेंट है वगैरह। एंड लास्टली कोरोना लॉकडाउन के चलते ये सब आंगनबाड़ी केंद्र बंद है, तो जो ये गरीब लोगों को आई CDS योजना में मदर को और उसके बच्चे को खाना फ्री में मिलना चाहिए, तो उसकी जगह उसको टेक होम रेशन, अनाज दे दो, कैश दे दो, लेकिन वो सब काम तरीके से नहीं हो रहा है, बहुत सारे लोगों को लाभ नहीं मिला। दीज आर द प्रॉब्लम जिसके चलते चाइल्ड चाइल्ड Malnutrition और बढ़ेगा, ऐसा उनको जोखिम लगता है। खैर वैसे उनकी भाषा ज़्यादा क्रिटिकल होती है, लेकिन उनमें से हमने ये व्हाट आर द चैलेंजेस, तो ये चैलेंजेस है और फिर सॉल्यूशन क्या, हाँ तो योजना का अलॉटमेंट बढ़ाया जाए, आंगनबाड़ी केंद्र में और ज़्यादा बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर किया जाए, और ये जो न्यूट्रिशन पैलेट दिया जाता है उसमें और सुधार किया जाए। ऐसा लिखने की जगह कि अंडे देने चाहिए, हमने कहा more alternative should be given, ज़्यादा विकल्प देने चाहिए आहार के, और ये सब की टेक होम रेशन, कैश वगैरह की भी सुविधा होनी चाहिए। यानी क्रिटिसिज्म हमने पढ़ा तो उसमें कुछ गलत नहीं है, पढ़ना चाहिए, लेकिन जवाब जब लिखते हैं तो उसका उल्टा पॉजिटिव बनाकर लिखना चाहिए, दैट्स ऑल. उसके बाद चले पेज नाइन। पेज नाइन पर जो कॉलम है लुडविग वान बीथोवन, जो कि ये जर्मन वियना के आसपास के इलाके के एक म्यूजिशियन थे, उनकी 250 इयर्स की बर्थ एनिवर्सरी है। अब वैसे अपने एग्जाम के लिए काम का नहीं, लेकिन आप ये कॉलम पढ़े क्योंकि अपना CSAT पेपर 2 जहाँ पर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के नाम पर कुछ चीज़ें पूछी जाती है, तो उस वक्त ऐसे कॉलम, अतरंगी कॉलम म्यूजिशियन के बारे में, पेंटर और पिकासो के बारे में पूछे जाए, लोग उसको जल्दी से पढ़ नहीं पाते और उसमें से कॉम्प्रिहेंशन के जवाब सॉल्व नहीं कर पाते। तो आदत रखनी चाहिए ऐसी चीज़ें भी पढ़ने की। पेज 9 पर दूसरा कॉलम वो लव जिहाद के बारे में काम का नहीं। तीसरा कॉलम है उत्तर प्रदेश के एक IAS ऑफिसर ने लिखा है कि कैसे हमने उत्तर प्रदेश में कोरोना को कंट्रोल में किया, लेकिन वो सब मतलब वही सब जो फैंसी वर्ड्स यूज़ होते हैं, strategic intervention and integrated data management and this and that and Allahabad model. अगर आप उत्तर प्रदेश की स्टेट सर्विस एग्जाम और उसके इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं तो पढ़िए, वरना तो हर एक स्टेट वाले ऐसे तो बोल सकते हैं, तो अपने अपने स्टेट के हिसाब से कुछ जवाब इंटरव्यू में तैयार करने चाहिए, जाने चाहिए। फिर हम चले page 10, government and politics. Political science optional subject वालों के लिए आज एक दिलचस्प समाचार। आप जानते हैं केरला के अंदर लोकल बॉडीज़, उनकी पंचायती राज वगैरह की एक इलेक्शन चल रही थी। एक कोई प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है कीटेक्स ग्रुप, और उन्होंने, आप जानते हैं कि कंपनी एक्ट में बड़ी-बड़ी मुनाफा कंपनी वालों ने अपने 3 साल का एवरेज प्रॉफिट निकाला और उसका 2% कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के नाम पे ये सब जन सेवा में, समझो कि पब्लिक टॉयलेट बनाए, कैंसर हॉस्पिटल बनाए, स्कूल बनाए, वो सब में यूज़ करना होता है। तो ये कीटेक्स ग्रुप ने ऐसा कुछ किया था और उसकी मदद से उन्होंने कुछ 2020 नाम की कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाई थी, जो कि 5 साल पहले भी लोकल बॉडी के कुछ चुनाव जीती थी और इस बार भी वो कुछ जीती है। यानी धीरे-धीरे एक तरफ वो पॉलिटिकल पार्टी और दूसरी तरफ वो कॉरपोरेट्स, उनकी भेद रेखा अब और कम हो रही थी। पहले तो ये होता था कि कॉरपोरेट इलेक्शन फंडिंग में पैसा देते और अपना काम करवा लेते, लेकिन अब पॉल-, ये जो कॉरपोरेट्स हैं वो खुद की कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के फंड से समाज कल्याण के काम करते हैं और फिर अपनी कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाकर खुद ही चुनाव जीतने की कोशिश करे। ऐसा ये धीरे-धीरे माहौल बन रहा है। So what will be the world after 20 years, ये भी सोचने का विषय है। खैर अपनी जनरल स्टडी में इतना शायद काम का तुरंत नहीं बने, लेकिन political science as an optional subject में ये सब सोचिए, कहीं पर कुछ लिखने में काम आए। अगले साल प्राइम मिनिस्टर मोदी बांग्लादेश की यात्रा पर जाने वाले हैं, तो उस वक्त मुजीबुर रहमान और गांधी जी का कुछ डिजिटल एग्जीबिशन होगा वगैरह की बात चल रही। ये असल में होने दो, फिर एक साथ तैयार करेंगे। ये रोज़ बॉल बाय बॉल कमेंट चले उसका फ़ायदा नहीं। पेज 10 पर तीसरे समाचार थे ये आईआईटी के टीचर रिक्रूटमेंट में Reservation नहीं होना चाहिए वगैरह के बारे में, जो आगे हमने देख लिया। पेज इलेवन, पेज 11 में भी बॉल बाय बॉल कमेंट्री बहुत ज़्यादा लगती नहीं। जैसे कि शुगर मिल्स की मदद करने के लिए सरकार ने कुछ पैकेज घोषित किया, पर लेकिन उसका कोई जोरदार नाम हो दीनदयाल या ऐसा तो याद करना चाहिए, वरना काम का नहीं। उसी तरह नॉर्थ ईस्ट रीजन में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई बढ़ाने के लिए कुछ N E R P S I P ऐसी कुछ नई योजना आ रही है, लेकिन ये भी कोई फैंसी नाम नहीं है। जब तक फैंसी नाम नहीं मिले, जैसे सौभाग्य योजना, दीनदयाल ग्राम ज्योति योजना, तो एम सी क्यू बनता है, अदरवाइज डोंट वेस्ट टाइम।
माउंट एवरेस्ट का नाम माउंट एवरेस्ट क्यों है? क्योंकि एक ज़माने में ब्रिटिश सरकार के सर जॉर्ज एवरेस्ट, जो कि सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया थे, उनके नाम पर उस पहाड़ का ऐसा नाम है। अब ये सर जॉर्ज एवरेस्ट का मकान उत्तराखंड के मसूरी में उसको रीडेवलप किया जा रहा है और उसको म्यूजियम बनाया जाएगा, ऐसी कुछ person and place in news के समाचार। इलेक्शन कमीशन ने पाया है कि मध्य प्रदेश में जो लोकसभा पोल होने वाले थे तो मध्य प्रदेश के कुछ आईपीएस ऑफिसर खुद ही पॉलिटिकल पार्टी के लिए पैसा बांट रहे थे। तो अगेन सिविल सर्विस न्यूट्रलिटी में ये लाइंस ब्लर हो रही है, चिंता का विषय। इसरो एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट लॉन्च करने वाला है C M S zero one, और उसका लॉन्च व्हीकल क्या है, P S L V C fifty. लेकिन अब आप देखिएगा ये तो अभी थोड़े दिन में लॉन्च होगा तो तीन चार दिन तक कंटिन्यूसली चलेगी, तो जब फाइनल एक बार हो जाए तब देख लेना चाहिए। अब ऐसा ही ये जो स्पेस टेक्नोलॉजी की बात की, पेज फोर्टीन पर एक और ऐसे ही समाचार, अमेरिकन यूएस एयरफोर्स में एक कर्नल है राजा चारी, भारतीय मूल के व्यक्ति, और थोड़े दिन पहले हमने पढ़ा था कि नासा ने कहा था कि हम चाँद पे जाएंगे, आपको लेके जाएंगे, तो उस मिशन का नाम बना है। खैर चाँद पे तो अभी नहीं जा रहे हैं शायद, लेकिन स्पेस एक्स क्रू थ्री मिशन जिसकी मदद से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर जो ले जाने वाले उस प्रोजेक्ट का इसको अभी कमांडर बनाया गया है। हम वापस आए पेज इलेवन, सारे समाचार हमने देख लिए। पेज ट्वेल्व, सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने ये अलग-अलग हाई कोर्ट के जज का नाम, वो सब बॉल बाय बॉल काम करने। कॉलेजियम सिस्टम क्या है वो एक बार में पढ़ लेना चाहिए लक्ष्मीकांत से। एक मुद्दा चलता है uniform civil code. Uniform civil code मतलब ये जो मैरिज, डाइवोर्स, एडॉप्शन, बच्चा गोद लेना, मरने के बाद जो इनहेरिटेंस, विरासत में संपत्ति किसको मिलेगी, बेटे को, बेटी को, विधवा को, कितना प्रपोर्शन होगा, ये जो सब कानून होते हैं उसको हम कहते हैं पर्सोनल लॉज। ऐसे पर्सनल लॉज मुस्लिम के अलग, क्रिश्चियन के अलग, हिंदू के अलग, सबके एक समान होने चाहिए, ऐसे ही मुद्दा काफ़ी टाइम से चल रहा है। अभी सुप्रीम कोर्ट में किसी ने पिटीशन दायर की कि जहाँ तक डाइवोर्स और alimony की बात है, मतलब डाइवोर्स के बाद जो पति या पत्नी को कॉम्पेंसेशन में पैसा मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए उसके नियम, पिटीशन ऐसी हुई कि डाइवोर्स के बाद डाइवोर्स के क्या नियम होने चाहिए और डाइवोर्स के बाद जो पति या पत्नी है उसको कॉम्पेंसेशन या alimony में क्या पैसा मिलना चाहिए, उसके नए नियम और कानून बनाए जाए जो कि नंबर वन रिलीजन न्यूट्रल हो, मतलब हिंदू मुस्लिम सबको एक समान लगे, और दूसरा जेंडर न्यूट्रल हो, मतलब पति पत्नी सब, थर्ड जेंडर समलैंगिक वो सब में एक समान हो, ऐसा कुछ नया कानून बनाने की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन, तो सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है, तो अभी से हमने तैयार नहीं करना, ये पूरा चीज़ डेवलप होने दो, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आने दो या कानून बनने दो, तब हम पढ़ेंगे। ऐसी एक और कंट्रोवर्सी चलती है, online news and over the top platforms. OTT मतलब ये नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम टाइप की चीज़ें, और वहाँ पर बहुत गंदी गाली गलौच होती है, उसको रेगुलेट करने के लिए सेंसर बोर्ड की जो मूवी वाले नियम लागू नहीं होते तो क्या करें, ministry of information and broadcasting ने उसको अपने अंतर्गत लिया था वो सब, लेकिन फाइनल कुछ निकल के आने दो तब उसको पढ़ सकते हैं। पेज थर्टीन एक्सप्लेन सीरीज़ में आज खुशी के समाचार ये हैं कि कुछ भी एक्सप्लेन सीरीज़ में पढ़ने लायक नहीं है। केरला के लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन के समाचार काम के नहीं, पार्लियामेंट साल में कितनी बार मिलती है वगैरह की, भाई वो तो लक्ष्मीकांत से पढ़ लो, इधर और जनरल नॉलेज पढ़ोगे तो कुछ फ़ायदा हो जाएगा, कमी दिखता है। मेंस पेपर टू में एक मुद्दा है role of pressure groups. Pressure group में एक आता है किसानों का प्रेशर ग्रुप, उसमें एक शेतकारी संगठन जो मेरे ख्याल से सिक्सटी, सेवेंटी या एटीज़ में बना था, उसके बारे में बड़ी सी एक्सप्लेन सीरीज़ बनाई, लेकिन इतना सारा भी काम का नहीं। ये जो mains पेपर टू में मुद्दा है रोल ऑफ प्रेशर ग्रुप्स, वो तैयार किधर से करें? मेरी सलाह है आप इग्नू की वेबसाइट पे जाइए, ई ज्ञान कोश। ये ई ज्ञान कोश में से आप इग्नू का M P S zero zero three module, M P S zero zero three module वो डाउनलोड करें। उसमें दो बुक होती हैं पी डी एफ फाइल, वो आप पढ़िए। उसमें से ये सारा mains पेपर वन में पॉपुलेशन और minorities and Dalit and Muslims and महिलाओं की क्या क्या समस्याएं हैं, उसी तरह ये पेपर टू के अंदर role of pressure groups, weaker section, वो सब के क्या मुद्दे हैं, वो सारा आपको एक साथ ही उसमें मिल जाएगा IGNOU M P S zero zero three module में। अलग से ये सब कुछ पढ़ भी लिया तो मतलब वो रिपीटिशन ही होगा ज़्यादातर। पेज फोर्टीन, वैसे तो परीक्षा के काम के नहीं, लेकिन आप जानते हैं हॉलीवुड सुपरस्टार टॉम क्रूज, उसकी नई मूवी आने वाली है मिशन इम्पॉसिबल। उसने पाया कि मूवी की शूटिंग में दो कर्मचारी वो सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म का सही से पालन नहीं कर रहे थे, बहुत करीब करीब खड़े थे। तो टॉम क्रूज़ ने उनको गाली दे के कहा कि तुम्हारी नौकरी खा जाऊंगा कैरी मिनाटी की तरह। उसकी कुछ कंट्रोवर्सी चल रही। खैर फिर भी प्रशंसा का विषय है कि टॉम क्रूज सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में इतने सीरियस है, अनलाइक मैनी अदर पीपल की जो शादी ब्याह बारात के नाम पे भूली जाते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग नाम की भी चीज़ होती। ऐसे ही इंटरनेशनल समाचार में वो चाइना का चांगी फाइव, भाई ये तो रोज़ चलता है, हमको पता होना चांगी फाइव क्या है। बिलियनियर फिलांथ्रोपिज्म, मतलब जो अरबोपति हैं वो अपनी संपत्ति का कुछ हिस्सा दान में देना शुरू करे। बिल गेट्स ने किया, वॉरेन बुफे ने किया। ऐसी एक महिला उद्यमी है मैकेंजी स्कॉट, उन्होंने चार बिलियन से ज़्यादा डोनेशन दिया। खैर इतना कब कुछ काम का नहीं। एक बार मेरे ख्याल से UPSC में निबंध पूछा गया था कि वॉरेन बुफे और बिल गेट्स वाला मॉडल फिलांथ्रोपी का क्या, लेकिन ऐसे single individual type of topics में हम बहुत ज़्यादा करें कि इसका निबंध आ जाए और तैयारी करें, कॉस्ट बेनिफिट बनता नहीं। <clears throat> पेज फिफ्टीन, Economy. आप जानते हैं कुछ टाइम से भारत सरकार ने चीन की अलग अलग ऐप्स को बैन किया है कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा है। अब सरकार कुछ ऐसी लिस्ट बना रही है कि कौन से ट्रस्टेड और नॉन ट्रस्टेड कैटेगरी के टेलीकॉम ऐप्स और टेलीकॉम डिवाइसेस हैं, लेकिन वो असल में निकल के आए तब हमने तैयार करना चाहिए। करेंसी मैनिपुलेशन कब होता है? अगर कोई देश अपने लोकल करेंसी की सप्लाई को मैनिपुलेट करे ताकि अमेरिकन डॉलर के सामने वो उसकी कम ज़्यादा मात्रा के हिसाब से एक्सचेंज रेट एक पर्टिकुलर रेट पर रहे, ताकि उस कंपनी के इंपोर्ट एक्सपोर्ट में उसको मदद मिले, ऐसी परिस्थिति को हम कहते हैं करेंसी मैनिपुलेशन। चाइना पर काफ़ी टाइम से इल्ज़ाम लगता था कि जानबूझकर वो युआन की सप्लाई डॉलर के सामने बहुत ज़्यादा रखते हैं, बाज़ार में से डॉलर खरीद के उसकी शॉर्टेज क्रिएट करते हैं ताकि युआन हमेशा कमज़ोर रहे और उनके प्रोडक्ट्स अमरीकी लोगों को और सस्ते दिखें और एक्सपोर्ट बढ़े वगैरह, ताकि दूसरे देशों का भी वो Economy नुकसान में जाता है। अमेरिकन सरकार ऐसी एक लिस्ट बनाती है, करेंसी वॉच लिस्ट। अब उसमें भारत, स्विट्ज़रलैंड, वियतनाम, बहुत सारे देशों के नाम लिखे जाते हैं वॉच लिस्ट और ये कैटेगरी वो कैटेगरी। ये हमारे लिए एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत तैयार करने लायक नहीं, क्योंकि अगर कोई देश बदमाशी भी कर रहा है तो UPSC क्योंकि संवैधानिक संस्था है तो वो ये भी ख्याल रखते हैं कि डिप्लोमेटिक रिलेशन सही रहने चाहिए। तो किसी देश का ख़राब दिखे वो बदमाश है, इस टाइप के एमसीक्यू बनाकर पूछे वो चांस कम ही दिखते हैं। इवन पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट वगैरह में तो वो सीधा ऐसा निकालेंगे नहीं, वो कुछ और इनडायरेक्टली पूछेंगे क्या नॉर्म्स होते हैं वगैरह। So don't waste so much time in that. बाकी जितने भी Economy के समाचार है सभी आज काम के नहीं हैं। ब्रिक्स बैंक जिसको हम कहते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक, उसने भारत सरकार के साथ कुछ हस्ताक्षर किए कि एक बिलियन डॉलर का लोन देंगे रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। भी मैंने आगे भी वही Asian development bank, BRICS bank, A I I B, इन सब का काम ही है इधर उधर के लोन देते हैं। हर एक चीज़ को हमने याद करने की ज़रूरत नहीं। जब भी कोरोना वायरस से रिकवरी चाहिए हमने क्या करना चाहिए, बाजार में मनी सप्लाई बढ़ाओ ताकि लोन सस्ते हो जाए और लोग जमकर शॉपिंग करें, Economy वापस खड़ी हो। तो अमेरिका की सेंट्रल बैंक यानी यूएस फेडरल रिजर्व, वो भी अभी कि हम बाजार से सब बॉन्ड खरीदेंगे, मनी सप्लाई बढ़ाएंगे और ये सब होगा। तो ये भी लॉजिकल चीज़ है, इसमें प-, पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं। SEBI ने कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस यानी सी आर आर पी पर कुछ और नियम बनवाए हैं। ये सब टेक्निकल चीज़ें काम की नहीं। एंड then page 16 sports में आज कुछ भी काम का नहीं। तो ये था हमारा गुरुवार का न्यूज़पेपर।